भटगांव एसईसीएल के कोयला खनन के कारण क्षेत्र के रहवासी लगातार भू धसान से पीड़ित हैं। कई इलाकों में जमीन के कई हिस्से कुएं जैसे धंस गए हैं, लेकिन ना जिला प्रशासन को और ना ही एसईसीएल को इस स्थिति से निपटने की चिंता है। छत्तीसगढ़ किसान सभा ने यहां के नागरिकों की चिंता करते हुए भू धसान प्रभावित इलाकों का सर्वे कर पीड़ितों को मुआवजा देने और पुनर्वास करने, भू विस्थापितों को नियमित रोजगार देने, आदिवासियों को वन भूमि का पट्टा देने, क्षेत्र में बंद आंगनवाड़ियों को शुरू करने और भूस्खलन को रोकने के उपाय आदि मांगों को लेकर 14 अक्टूबर को भटगांव से जरही तक सैकड़ों किसानों ने पदयात्रा की थी और एसईसीएल महाप्रबंधक को एक ज्ञापन सौंपा था। साथ ही साथ इस दौरान कार्यवाही की मांग को लेकर पिछले 19 दिनों से धरने पर ये बैठे हुए हैं। किसान सभा के जिला सचिव कपिल पेकरा ने इस आंदोलन के प्रति एसईसीएल के उदासीन रवैये की निंदा की। वहीं 1 नवंबर को काला दिवस भी मनाया गया और नवंबर माह में कोल परिवहन रोको चक्का जाम करने का भी आह्वान किया गया। रायपुर किसान राज्यसभा राज्य महासचिव ऋषि कुमार गुप्ता ने किसान सभा के नेता प्रशांत झा ने क्षेत्र का दौरा किया और आंदोलनकारियों का हौसला बुलंद किया। उन्होंने कहा कि छत्तीसगढ़ एसईसीएल के खनन प्रभावित क्षेत्रों के ग्रामीणों के साथ एकजुट होकर आंदोलन किया जाएगा। Bureau report.